मेरे पास सबसे ज़्यादा क्वेरीज आती है इस चीज़ के लिए कि नॉर्मल डिलीवरी के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए। एक्चुअली जो भी करना है वो थोड़ा सा चेंजेस हमें अपने लाइफ स्टाइल के अंदर लानी होती है और थोड़ा सा खान पान के अंदर लानी होती है। इस वीडियो के अंदर जो भी लाइफ स्टाइल के अंदर जो भी आपके एक्टिविटी के अंदर बात की जाएगी वो पूरी तरीके से कारगर है। सभी महिलाएं जिस तरह की इस तरह की एक्टिविटियाँ को करती हैं तो उनकी भी नॉर्मल डिलीवरी आराम से हो जाती है। और जो खान पान है वो कौन सी चीज़ें आपको सेवन एट नाइन मंथ के अंदर खानी है और कौन सी चीज़ें नहीं खानी है, इसके ऊपर भी मैं इस वीडियो में चर्चा करूंगी। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है गाइज, तो चलिए गाइज वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं श्वेता और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Prime Mom में। अगर पहली बार आए हैं चैनल पर, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक कीजिएगा। देखिए गाइज, आमतौर पर तो सभी को एक चीज़ें पता है कि जो डिलीवरी है वो 36 वीक के बाद कभी भी होती है तो वो एक हेल्दी प्रेगनेंसी मानी जाती है और उस टाइम बच्चा बिल्कुल स्वस्थ और हेल्दी रहता है। सभी महिलाएं ये चाहती हैं कि टाइम नज़दीक आते ही जल्द से जल्द उनकी डिलीवरी हो जाए, बच्चा हेल्दी हो। इसके लिए आपको क्या-क्या करना है, क्योंकि ये चीज़ें ऐसे आसानी से नहीं हो जाती है। इसके पीछे जो एक प्रेग्नेंट लेडी है, जैसे आप अभी तक मेहनत करते आ रही हैं, अभी तक टिप्स को आजमाती हैं, सारी चीज़ों का उपाय कर रही हैं, अपने ऊपर इतना केयर करती हैं खुद के बच्चे के लिए, तो अब लास्ट ट्राइमेस्टर यानी कि सेवन एट नाइन मंथ में क्या-क्या करना है। देखिए गाइज, बहुत कुछ नहीं करना है। मैं अपनी सब्सक्राइबर को बहुत कुछ बर्डन नहीं बताती हूँ। सबसे बड़ी बात, आपको क्या करना है, आपको एक्टिव रहना है। ऐसा नहीं है कि बहुत सारे एक्सरसाइजेस करने हैं, नहीं। मैं जानती हूँ कि बहुत सारी महिलाएं हैं जो अलग-अलग तरह के एक्सरसाइजेज नहीं कर पाती हैं। मेरे पास इस तरीके के काफ़ी मैसेजेस आते हैं कि वो स्क्वाटिंग नहीं कर पा रही हैं, वो केजल एक्सरसाइज नहीं कर पा रही हैं। देखिए गाइज, इस तरह की जो एक्सरसाइजेज है वो अगर आप सही तरीके से करना चाहती हैं तो आप ऑलरेडी गूगल पे सर्च कर लीजिए, यूट्यूब पे सर्च करके अच्छे तरीके से जो एक्सपर्ट के थ्रू एक्सरसाइजेज बताए जाते हैं ना, उनको आप सीखिए और समझिए। अगर आप ये चीज़ें नहीं करना चाहती हैं तो मैंने क्या किया था, मैं सिंपल सी बात है, मैं सुबह शाम 40 मिनट से 45 मिनट टहलती थी। तो आप भी चाहे तो सुबह शाम 40 से 45 मिनट टहलिए। टहलने से क्या होता है कि बहुत सारे आपकी बॉडी जो है पूरी तरीके से एक्टिव होती है, आपके बच्चे तक ऑक्सीजन जो है वो सही मात्रा में और सही समय पर पहुंचता है। तो इस चीज़ का भी ख्याल एक माँ को ही करना होता है। अब है कि क्या खाना है और क्या नहीं खाना है। देखिए, खाने की चीज़ें तो आपको अब सेवन एट नाइन मंथ के अंदर ठंडी चीज़ें नहीं खानी है। जो ठंडे तासीर की होती है उसे नहीं खानी है। जैसे दही वगैरह है, ये सब कम खाना है या नहीं खाएं तो और भी बेहतर है। दही की जगह पे आप दूध ले सकती हैं, दूध के साथ में आप एक चम्मच घी ले सकती हैं। देखिए, डेली एक चम्मच घी लेना है आपको, कभी भी ये घी ले सकती हैं जब आपका अच्छे तरीके से डाइजेस्ट हो जाए। अगर मैं मेरी बात बताऊँ तो मुझे घी जो है वो रात में डाइजेस्ट होती थी, रात में नौ दस बजे जब मैं सोने जाती थी दूध के साथ ले लेती थी।
आ, कुछ लोग ऐसे ऐसे होते हैं, मेरी कुछ सब्सक्राइबर इस तरीके का बताती है कि वो सुबह चपाती के अंदर या दाल के अंदर लेती थी। तो अगर आपको ऐसे पसंद है तो इसी तरीके से लीजिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। जिस भी वे से आप एक चम्मच डेली घी लेंगी वो आपके नॉर्मल डिलीवरी के लिए बहुत ही कारगर होने वाला है। ये पूरे दादी और नानी के नुस्खों में बताया हुआ है। अब खासकर ये बात किया जाए ड्राई फ्रूट्स क्या लेना है, ड्राई फ्रूट्स खजूर लेना है। जैसे कि आप इस तस्वीर के थ्रू समझ सकते हैं, डेट्स जो खजूर होता है वो डेली आपको दो लेना है। ये सेवन मंथ से ही स्टार्ट कर लीजिए। अब है कि मुझे खजूर खाना नहीं पसंद है, मुझे अभी भी नहीं पसंद है, प्रेगनेंसी में तो और भी बिल्कुल नहीं पसंद था, लेकिन मैंने भी लिया था। खजूर जो होता है वो गर्म तासीर की होता है। इससे क्या होता है कि बहुत जल्द आपका जो बॉडी है ना, गर्म तासीर की चीज़ें लेने से labour pain जो होता है उसे इंड्यूस करता है। labour pain बहुत जल्दी आ जाता है और जो आपका शरीर है खुद को labour pain के लिए तैयार करता है। तो ये एक लंबी प्रक्रिया होती है, इसलिए इस लंबी प्रक्रिया के लिए आप सेवन मंथ, एट मंथ और नाइन मंथ से ही लेना स्टार्ट कर दें। गाइज आई थिंक इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सारे डाउट को क्लियर किया। अब है जिनका 9 मंथ चल रहा है वो चाहें तो थोड़ा सा स्पाइसी फूड खा सकती हैं। स्पाइसी मसाले वाली चीज़ें खाने से कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि labour pain आता है, वहीं कुछ लोगों की बात करें तो वो लोग नहीं मानते हैं। लेकिन मैं मेरी बात बताऊं तो मैंने थोड़ा सा स्पाइसी फूड लिया था आ, क्योंकि मेरी जो आ, मेरा जो labour pain था वो नहीं आ रहा था। Thirty nine week plus second day में आया, काफ़ी लेट हो गया था, तब मैंने इन सारी चीज़ों को आजमाया था और ये बिल्कुल कारगर भी है। आई थिंक इस वीडियो के अंदर मैंने आपके डाउट को क्लियर किया, मैंने दो ही चीज़ों पर डिस्कस किया। आप एक आप एक्टिव रहिए और दूसरा आप क्या खाएं और क्या नहीं खाएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग. मिलती हूँ मैं आप सबसे कल की वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.